Hello everyone, good morning. आज है 18 फेब और आज सुबह सुबह मैं यहाँ बनाई हूँ फेस पे लगाने के लिए, और ये है वाटरमेलन का पल्प, थोड़ा सा राइस पाउडर एंड थोड़ा सा मिल्क। क्यों मैं बनाई हूँ बताती हूँ। ये है मेरा वाटरमेलन का जूस। तो इसका जो पल्प निकला है इसको स्ट्रेन करने के बाद, तो मैं सोची उसको फेंकने से बेटर है कि कुछ यूज़ कर लेते हैं।
तो मैं ये पैक लगाने वाली हूँ अभी।
इसको मैं लगा करके ऐसा बिल्कुल पल्प जो है ना इसका, ये बिल्कुल ऐसा अटक के तो नहीं रह रहा है, तो मैं इसको थोड़ा सा हैंड में लेकर के ऐसा मसाज करते हुए लगा देती हूँ एंड फिर थोड़ा देर इसको छोड़ दूँगी ड्राई होने के लिए। <clears throat> थोड़ा थोड़ा लग रहा है गला प्रॉब्लम है ना, सुबह सुबह का है इसलिए शायद। तो मैं लगा ली हूँ फेस पे और थोड़ा हैंड पे भी स्क्रब कर ली हूँ, क्योंकि उसमें राइस पाउडर डाली हूँ तो वो स्क्रब भी बहुत अच्छे से होता है। राइस पाउडर एक्चुअली मुझे बहुत अच्छा लगता है स्क्रबिंग के लिए। बहुत हार्श से मत कीजिए उसको, बहुत सॉफ्टली कीजिए। I think it's a best scrubber, मुझे जैसा लगता है, जो कि आपको घर में बहुत ईजिली मिल जाएगा। तो जब तक ये ड्राई होता है मैं बना लेती हूँ अपना ब्रेकफास्ट। सब्जी ऑलरेडी बन गया है एंड अभी बनाना है सिर्फ रोटी। और सब्जी देखिए मैं बनाई हूँ भिंडी, आलू, टमाटर का, और इसके साथ रहेगा मेरा फुल्का।
तो ये बन गया है मेरा दो रोटी। मोमेंट घर पे है नहीं तो मैं नहीं बना रही हूँ उनके लिए। और जब तक बना है मेरा रोटी तब तक ये भी ड्राई हो गया है। तो मैं जाती हूँ उसको अगेन मसाज करते हुए वॉश करने के लिए। तो मिलती हूँ मैं वॉश करने के बाद। ब्रेकफास्ट रेडी है तो मैं जाती हूँ ब्रेकफास्ट करने के लिए। साथ में देखती हूँ थोड़ा बिग बॉस। Hello Everyone, अब शाम हो गया है और मैं मिल रही हूँ अभी आप लोगों से और टाइम हो रहा है 7:19। सो मैं एक्चुअली सुबह से काम कर रही हूँ आज, इसलिए मिडिल में आप लोगों से नहीं मिल पाई। इवनिंग में उठ के गई थी खाना बनाने के लिए रात का, तो डिनर मैं बना दी हूँ, चावल दाल ही बनाई हूँ क्योंकि मोमेंट हासन से आ रहे हैं तो वो चावल दाल ही सबसे ज़्यादा प्रेफर करते हैं खाना, उनको बहुत पसंद है, तो वो बना दी हूँ। साथ में मैं सोची थी सारे दाल को मिक्स करके जो पकौड़ी बनता है वो बना दूँगी, तो वो मैं फूलने के लिए डाली थी। तो चलिए पहले बना लेते हैं क्योंकि 7:19 ऑलरेडी हो चुका है, तो विदिन 8 मैं खाना खा लूँगी। I don't know, moment को थोड़ा लेट तो होता है, तो खाना खाने के बाद मैं कंटिन्यू करूँगी काम करना। पूरा अंधेरा करके रखी हूँ, देखिए सिर्फ मेरा ये वाला लाइट जल रहा है, टिंकिंग टिंकिंग, नहीं तो पूरा घर अंधेरे में है अभी हमारा। मैं ऑन करती हूँ अपना किचन का लाइट। ये तो ये देखिए दाल ऑलरेडी मैं बना के रखी हूँ, सब्जी थोड़ा है ऑलरेडी गरम करना है, और ये है राइस ऑलरेडी पक चुका है। ये जो मैं चावल वॉश करके उस दिन दिखाई थी आपको मेरे लास्ट टू लास्ट ब्लॉग में, तो वो है ये। अभी तक मैं राइस रवा नहीं बनाई हूँ इसका। और यहाँ मैं डाली हूँ सारे दाल को मिक्स की हूँ, मसूर का दाल है और थोड़ा सा चना दाल है और थोड़ा सा उड़द की दाल है। ये तीनों को मैं मिक्स करके सोक करके डाल दी थी। तो अभी ये पीसने लायक हो गया है, तो इसको कर लेती हूँ ग्राइंड। सो ये दाल मेरा पीस के इतना सारा हुआ है। इसमें मैं एक ग्रीन चिली पीसी हूँ साथ में, और साथ में इसमें थोड़ा जीरा डाल के पीसी हूँ। एंड अभी मैं सॉल्ट डाल दी हूँ इसमें, बट मैं इतना नहीं जा रही हूँ बनाने के लिए, जितना बनाऊँगी उतना में ही मैं ये अनियन कट करके रखी हूँ ना, ये अनियन डालूंगी और बाकी कल बनेगा। <laughs> बहुत ज़्यादा अभी नहीं पीस खाना है, थोड़ा थोड़ा पीसेज ही खाना है, 2-2 3-3 पीसेज, इसलिए मैं इतना ही बना रही हूँ। इसको मैं रख देती हूँ फ्रिज में कवर करके। इसमें मैं डाल रही हूँ ढेर सारा अनियन। वो प्याज वाला पकौड़ा बनता है ना, वैसे ही बनेगा, सिर्फ ये बेसन की जगह पे दाल का पेस्ट है मेरा। तो इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट, साथ में डालूंगी थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर। वैसे नहीं भी डालेंगे तो भी अच्छा ही लगेगा, पर थोड़ा सा डाल रही हूँ। थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा और मिर्ची पाउडर डाल दे रही हूँ, क्योंकि एक ही मिर्ची डाली थी उसमें, और जो पकौड़ा होता है ना वो थोड़ा स्पाइसी ही अच्छा लगता है। तो बस हो गया, इसको करेंगे मिक्स। यहाँ तेल गरम होने डाल दी हूँ एंड इसको मैं अपने हैंड को थोड़ा वेट कर ले रही हूँ और हैंड से डालूंगी बिल्कुल।
मोमेंट के लिए मैं इसको कवर करके रख दे रही हूँ, जब आएंगे तब गरम गरम दूंगी बना करके, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद उतना मज़ा नहीं आएगा ना खाने में। तो मैं सिर्फ अपने लिए बना रही हूँ अभी। साथ में मैं कट कर रही हूँ यहाँ पे कुकुम्बर और थोड़ा सा अनियन सैलेड के लिए। मोमेंट उतना ज़्यादा सैलेड नहीं खाते हैं तो उनके लिए मैं थोड़ा सा कुकुम्बर रखी हूँ अलग से, बस कट करके थोड़ा सा दूंगी। और बाकी मैं बहुत सारा सलाद खाती हूँ क्योंकि मुझे पसंद है बहुत। तो सैलेड में मैं क्या मिलाती हूँ आप लोग देखिए। तो इसमें है कुकुम्बर, अनियन थोड़ा सा मैं डाली हूँ, अनियन नहीं भी डालेंगे तो चलेगा, बट ऑलरेडी मैं कट की थी इसलिए डाल दी हूँ। साथ में ये मैं डालूंगी इसमें थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा red chilli powder and salt. Normal salt डाली हूँ, चाहे तो आप ब्लैक सॉल्ट और नॉर्मल सॉल्ट दोनों मिक्स करके भी डाल सकते हैं, टेस्ट अच्छा आता है। तो इसको कर देती हूँ मैं अब मिक्स। तो मेरा सैलेड रेडी है। और अब ये मेरा दाल और अनियन का पकौड़ा भी रेडी होने वाला है बस 2 मिनट में। तो मैं लगा लेती हूँ फटाफट अपना डिनर। तो मैं कर लेती हूँ डिनर, मिलती हूँ उसके बाद आप लोगों से जब मोमेंट आते हैं।
But आप बोले थे काम करता रहता हूँ।
कर रही थी इस रूम में
I don't think.
Moment, मैं काम कर रही थी मोमेंट।
Okay.
सुबह सुबह
अरे मेरा रोज ऐसा हो गया।
क्या कर रहे थे कि आप चले गए थे ना, इसीलिए फोन किया है सुबह सुबह। साइड पे वॉल मार्किंग है तो देना पड़ेगा ना ड्राइंग मोमेंट।
कौन फोन किया?
चंद्रमोहन
तो आपको लास्ट में ही उठती है।
लास्ट में ही मुद्दे, मतलब आप ऐसे बोल रहे हैं ना मोमेंट जैसे पूरे दिन हम बैठे रहते हैं, कोई काम नहीं करती हूँ, करती ही रहती हूँ। सी फोन सी iphone का क्या हालत किया देखिए, मैं इसको चिपका के रखी हूँ टेप से, देखिए पूरा।
रुको,
और इसको ना सेलो टेप लगा करके मैं इसको रखी हूँ, ये इधर से पूरा ऐसे निकल रहा था। ये हालत किया iphone का बेचारा, पूरा स्क्रीन चेंज कराना पड़ेगा अब इसको।
इतना टूटने के बाद भी चल रहा है।
सही बात है।
That is the iPhone
<laughs> इतना टूटने के बाद भी, मतलब नॉर्मल फोन होता था तो नहीं चलता था।
100%।
एक तेरे
मेरा कोई बोलना माही बोलना, बोलना माही बोलना।
हो गया है 2:30 और मैं जा रही हूँ सोने के लिए। मिलती हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट व्लॉग में। टिल then अच्छे से रहिए, खूब सारा मस्ती कीजिए, इंजॉय कीजिए लाइफ को, हर एक मोमेंट को इंजॉय कीजिए। एंड अगर आपको मेरा ये वीडियोस, ये vlogs अच्छा लग रहा है तो please do like it, share it and also subscribe ज़रूर कीजिए। साथ में वो बेल बटन जो है उसे ज़रूर क्लिक कीजिए। मिलती हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.